आज दोस्तों आपके लिए मैं लेके आए हूँ तंदूरी चिकन के रेसिपी आप तंदूरी चिकन होटल्स, रेस्टरेंट ये घर पे कैसे बना सकते हैं वो आपको बताऊंगा मैं step by step वीडियो में बने रही है और अगर आप हमारी यूटीब चैनल में नहीं हो तो चैनल को subscribe जरूर करें ये दोस्तों मैंने चिकन ले लिया है, मैंने साबो चिकन लिया है चिकन को एकदम मेंने बिल्कुल धोके रखा हुआ है, इसमें हम cut लगा लेंगे दोस्तों cut लगाना बहुत जरूरी है, अगर आप cut नहीं लगाते हो तो जो masala है वो एकदम चिकन में बराबर नहीं लगेगा और चिकन बराबर नहीं पकेगा, चिकन में cut लगाना बहुत जरूरी है तब ही उसमें मसाला लग जाता है और चिकन अच्छी तरीके से पक भी जाता है तो कट आपने याद से लगाने हैं तंदूरी चिकन में जैसे मैंने आपको बताया आपने उसी तरीके से कट लगा लेना है इसके बाद हम इसकी मेरिनेशन करेंगे यानि first marination सबसे पहले नमक साथ में अध्रक लसुन का पेस्ट इसमें मैंने एक हरी मिर्च एड़ कर रखी थी और lemon juice एड़ कर देंगे इसमें और इसको अच्छे तरीके से mix कर लेंगे यह देखे आपने भी ऐसे ही mix कर लेना है अब मैं इसमें मसाले एड़ करूँगा मसालों में सबसे पहले आपने देगे मिर्च मैंने यहाँ पे आदा टीस्पून देगे मिर्च एड़ की है यह दिखे आदा टीस्पून देगे मिर्च नमक एक टीस्पून नमक मैंने एड़ कर दिया है kitchen king एक टीस्पून साथ में हम एड़ करेंगे जीरा पोडर एक टीस्प धन्या पोडर एक टीस्पून एड़ करेंगे चाट मसाला आदा टीस्पून एड़ करेंगे कस्तूरी मेती थोड़ी सी डालनी है आपने आदा टीस्पून से कम साथ में हम एड़ करेंगे सर्सों का तेल दो बड़े चमबच मैंने यहां पर सर्सों के तेल के इसको एड़ कर दिया है और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगा ये फस्ट मेरिनेशन है ये बहुत जरूरी है और इसमें थोड़ा सा हम धनिया आड़ कर लेंगे और 20 मिनट के लिए हम इसको फ्रीज कर देंगे ये मैरिनेट होगे है चिकन चिकन मैरिनेट करने को मैंने रख दिया है अब मैं मसाला बनाओगा तंधुरी चिकन का ये मैंने डिबो ले लिया इसमें एड़ करूँगा हैंकर्ड लगबख 100 गडाम हैंकर्ड मैंने इसमें एड़ कर दी है एक टीस्पून देगी मिर्च एड़ करेंगे जीरा पोडर एक टीस्पून किचन किंग एक टीस्पून एड़ करेंगे धन्या पोडर एक टीश्पून और ये गरम मसाला है जो मैंने खुद बनाया था आई बटन में इसका लिंक मिल जाएगा आपको इसको भी आदा टीश्पून एड़ करेंगे नमक यानि काला नमक हम इसमें एड़ करने वाले हैं आदा टीश्पून और आदा टीश्पून हम एड़ करेंगे वाइट बाला आदा टीश्पून कस्तूरी मेथी लेमन जूस एड़ करेंगे और साथ में इसमें भी एड़ करेंगे मस्टर्ड ओयल दो बड़े चमच मस्टर्ड ओयल बहुत जरूरी है इसमें थोड़ा सा हरा धनिया इसमें एड़ करेंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे यह देखे आपने इस तरीके से इसको मिक्स कर लेना है और यह तंदूरी चिकन का मसाला बन गया है लगवग दोस्तों 20 मिनट हो चुके हैं चिकन को भी मैं भार निकाल देता हूं और यह देखे इस तरीके से आपने मसाला जो है चिकन पर लगाना है अच्छी तरीके से मसल के आपनी चिकन पर मसाला लगाना है ऐसे ऐसे चिकन पर इसकी कोटिंग करनी है मसाला की और यह त्यार हो गया इसमें थोड़ा सा हम धनिया डालेंगे और 20 मिनट के लिए इसको भी हम फ्रीज कर लेंगे 20 मिनट दोस्तों हो चुके हैं अब मैंने एक सीक ले ली है और तंदूरी चिकन मैं सीक में लगाऊंगा एक चीज का ध्यान रही हमेशा जब भी आप चिकन सीक पे लगाते हो जो गर्दन वाली साइड है वो नीचे की तरफ होनी चाहिए तो इसी तरीके से हम दूसरा चिकन भी सीक में लगा लेते हैं ये देखे आपने सीक में इस तरीके से लगा लेना है हलका सा इसमें और मसाला लगाएंगे इसके बाद हम इसको तंदूर में पकाएंगे ये देखे ये मैंने तंदूर में डाल दिया है पंदरा मिनट तक इसको हम तंदूर में पकाएंगे पंदरा मिनट तक तंदूरी चिकन को पका लेंगे इसको ढग लेते हैं पंदरा मिनट तक ये दोस्तों 15 मिनट हो चुके हैं चिकन हाप डन हो गया है फिर से इसको डखकन लगा के प्लाटिंग कर लेंगे दुबारा ये देखें चिकन बिल्कुल पग गया है फुल डन हो गया है इसके बाद तंदूरी चिकन में दोनों सैट से हम थोड़ा थोड़ा बटर डालेंगे ये देखें इस तरीके से आपने बटर डाला है और तंदूर से चिकन को बाहर निकाल देंगे और इसकी साप करेंगे ये देखें तंदूरी चिकन तयार हो गया है कलर दोस्तों बहुती बहतरी नाया है चिकन का आप चाहो तो थोड़ा सा बटर डाल सकते हैं मैंने यहाँ पर सिर्फ चाट मसाला और हरा धनिया डाला है तंदूरी चिकन दोस्तों तयार हो गया है वीडियो अगर आपको पसंद आए रिस्पी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को कमेंट कीजीए शेर कीजीए और हमारे चैनल में अगर पहली वार आ रहा हो तो चैनल को सस्क्राइब जरूर किजीए मिलते हैं दोस्तों एक नई रिस्पी के साथ तब तक जुड़े रहे हैं मेरे चैनल कुकिंग इद मनोच में